Everyone, good morning and welcome back to my channel. तो जी बृहस्पतिवार का दिन है और सुबह के जो है ना करीब छः बजे का टाइम है। तो आज सुबह सुबह जो है बालकनी में आके और बाहर का नज़ारा देखने में ना बहुत अच्छा लगता है, मूड एकदम फ्रेश हो जाता है। और ये देखिए बालकनी में कबूतर भी बैठा हुआ है। तो अभी जो है बच्चों को स्कूल जाना है, तो बच्चों के स्कूल की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले तो जो है ना मैं इनके कपड़ों में करूँगी प्रेस, क्योंकि नाइट में मैंने इनके कपड़ों में प्रेस नहीं की थी। तो एक्चुअली हुआ ये था कि ये जो इनकी वाइट शर्ट होती है ना, मैं डेली इनको वॉश करती हूँ। तो ये ना मैं नाइट में ही वॉश करके डाल दी थी, तो ये सूख रहा था पूरा नाइट। तो फिर अभी मॉर्निंग में मैं इसमें प्रेस कर दूँगी। तो ये एक बहुत ज़रूरी काम होता है ना स्कूल जाते हुए बच्चों के साथ कि सुबह सबसे पहले उनके कपड़ों पे प्रेस करो। तो नॉर्मली तो मैं नाइट में ही करके रख देती हूँ, क्योंकि सुबह फिर इन सारी चीज़ों में ना टाइम वेस्ट होता है। बट हाँ, कभी-कभी हो जाता है जब हम नाइट में नहीं करते तो फिर मैं मॉर्निंग में करती हूँ। उसके बाद मैं किचन में आ गई हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पर जो है आलू पील करने थे। तो आलू वगैरह सब कुछ बॉईल हो चुके हैं, बस आलू पील करने रहते हैं। और आज बच्चों को टिफ़िन में मैं देने वाली हूँ आलू के पराठे। और आज बच्चों के पापा ने भी ऑफिस जाना है, तो उनको भी जो है मैं टिफ़िन में आलू के ही पराठे दूंगी। तो पहले तो मैं बस थोड़े से आ, मतलब दो आलू जो है मैंने पील कर लिए हैं, थोड़े बड़े आलू थे। और इसमें बस सिंपल नमक मिर्च डाल दूंगी मैं, बिल्कुल लाइट सा, क्योंकि बच्चों के लिए बनने हैं। बाकी जो इनके लिए बनाऊंगी वो मैं बाद में बनाऊंगी जब इनके ऑफिस का टाइम होगा। ये यहाँ पर आलू का जो मिक्सचर है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। मैंने प्याज वगैरह कुछ भी नहीं उसमें ऐड किया है, हरी मिर्च भी नहीं डाली है, क्योंकि फिर बच्चों के मुंह पे आ जाती है स्कूल में ना, और वैसे भी बच्चे हरी मिर्च खाते भी नहीं हैं। अब जल्दी जल्दी बस थोड़े बहुत पराठे मैं उनके लिए बना दूँगी। तो पराठे भी उतने ही बनाती हूँ जितना वो ले जाते हैं, क्योंकि वेदांश का तो ये रहता है कि उसका तो फिक्स है, बट वंशिका का फिक्स नहीं होता है, वो पहले ही मुझे बता देती है। जैसे उसकी कोई फेवरेट सब्जी बनी होगी तो वो बोलेगी कि मम्मा मेरे लिए आज दो पराठे रखने हैं। अभी आलू का पराठा मुझे पता है वो एक से ज़्यादा नहीं खाती है, तो मैं क्या करती हूँ थोड़ा सा मतलब बड़ा साइज़ का उसके लिए बना देती हूँ कि दो का एक पराठा मैं उसको बना देती हूँ कि बच्चे को लगे कि हम एक ही पराठा खा रहे हैं, बट उसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा हो। और वेदांश का ये है कि उसको पता है कि मम्मा मुझे दो पराठे ले जाने हैं, तो फिर मैं उसके लिए दो पराठे बनाती हूँ, लेकिन वो उसके जो पराठे बनते हैं वो पतले पतले बनते हैं। तो इधर जो है पराठे बन चुके हैं। अब मैं ना ऐसे रोल करके रख देती हूँ वेदांश के लिए, तो उसको खाने में थोड़ा सा इजी रहता है। तो बस यहाँ पर मैंने वेदांश के लिए तो दो पराठे जो है रोल करके रख दिए हैं, बट वंशिका के लिए ऐसे नहीं रखूँगी क्योंकि वो ले जाएगी पराठों को दही के साथ, तो उसके लिए मैं अलग से रखूँगी। इधर मैंने फ्रूट ब्रेक के लिए दो बनाना वेदांश के लिए रख दिए हैं टिफ़िन के अंदर ही। और अभी जो है ना यहाँ पर मैंने वंशिका का जो है टिफ़िन पैक कर दिया है, तो उसके लिए थोड़ी सी दही रखी है, एक पराठा रखा है और बस एक स्पून डाल देती हूँ टिफ़िन के अंदर दही वगैरह खाने के लिए ना। वंशिका जो है ना फ्रूट ब्रेक के लिए ले जा रही है खरबूज। तो वंशिका का ये है कि वो कुछ भी ले जाती है, उसको कुछ भी दे दो वो मना नहीं करती है। बट वेदांश का ऐसा है कि बस उसके पसंद के उसके फ्रूट्स होने चाहिए। तो अभी आ, मैंने आपको आ, एक व्लॉग में बताया था ना कि हंड्रेड के पाँच कीवी मुझे मिले थे जब मैं मंडी गई थी। तो पता क्या हुआ, उसमें से तीन कीवी तो सड़े हुए थे, इसीलिए उन्होंने इतने सस्ते कीवी दिए। तो मैं अब समझ गई हूँ कि जब भी नाइट में जाओ ना तो बहुत देख के चीज़ें लानी पड़ती है, क्योंकि नाइट में हम जब सब्ज़ी लाते हैं ना तो अच्छी अच्छी सब्ज़ी ना पहले ही छट गई होती है, फिर वो लास्ट में वैसे ही बचता है। तो चलिए कोई नहीं, इधर जो है वेदांश नहा धो गया है, बस उसको मेरे को रेडी करना है और वंशिका भी जो है ना तैयार हो रही है। तो ये सॉक्स वगैरह भी खुद से नहीं पहन पाता है, तो सुबह ना ये बिल्कुल बैठ जाता है कि नहीं आप ही करो, तो बिल्कुल राजाओं की तरह बैठ जाएगा, सब कुछ मुझे इसको रेडी करके देना होता है। तो ये बच्चे तैयार हो गए हैं, अभी इनको जो है मैं जल्दी से नाश्ता करा दूँगी। उससे पहले वंशिका का एक ही काम होता है कि आ, मतलब वंशिका के लिए मुझे सिर्फ उसके बाल बनाने होते हैं, बस इससे ज़्यादा मुझे उसका कुछ काम नहीं करना पड़ता। अब खुद से बड़ी हो गई है ना, इस वजह से। अच्छा, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि दी आपके हस्बैंड आपकी हेल्प नहीं करते, सुबह आप अपने हस्बैंड से हेल्प लिया करो, क्यों नहीं करते वो आपकी हेल्प। तो पता क्या होता है कि स्टार्टिंग से जैसे वंशिका जब छोटी थी तो मैंने वंशिका के भी सारे काम खुद ही किए हैं। तो जब आप शुरू से आपको हैबिट हो जाती है ना अकेले काम करने की, तो फिर आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं होती है। तो यही रीज़न है कि मैं वंशिका के पापा की हेल्प नहीं लेती, क्योंकि मुझे पता है कि मैं खुद से सारा काम कर लूँगी। इनफैक्ट हेल्प लूँगी तो मुझे उनको बताना पड़ेगा अभी ये करो अभी वो करो, और मुझे खुद से ये है कि उनकी हेल्प से जल्दी ही जब मैं सारा कुछ कर लेती हूँ तो मैं क्यों उन्हें सुबह डिस्टर्ब करूँ, तो फिर मैं उनकी हेल्प नहीं लेती हूँ। हाँ, कभी-कभार ये ज़रूर कह देती हूँ कि जब बच्चों को छोड़ने जाना होता है तब चला करो, क्योंकि दो बैग थोड़ा सा हैवी हो जाते हैं मेरे लिए, बस इतनी हेल्प मैं उनसे लेती हूँ। तो इधर जो है बच्चों को नाश्ता दे दिया है, वंशिका को तो वही कॉर्नफ्लेक्स और वेदांश ने खाए हैं ब्रेड, और उनका टिफ़िन बैग में रख दिया है और बच्चों का जो है सब कुछ पैक हो गया है। अच्छा, यहाँ पर बच्चों को मैं छोड़ के आ गई हूँ और अभी वंशिका के पापा नहीं उठे थे क्योंकि अभी उनको थोड़ा सा लेट जाना है ऑफिस। तो जब तक वो नहीं उठ रहे हैं तब तक जो है मैं अपने घर के काम निपटा लूँगी, क्योंकि अभी मेरे पास टाइम है और नाश्ता तो मुझे तभी बनाना है जब वो उठेंगे। तो उससे पहले मैं यहाँ पर अपने घर की जो झाड़ू वाड़ू वाला जो होता है सुबह की क्लीनिंग, वो मैं कर लेती हूँ। अभी पता है क्या हुआ है कि मैंने ना एक रूल बनाया, जैसे ही मैं बच्चों को छोड़ के आती हूँ ना तो मैं सबसे पहले आके ना घर में झाड़ू पोछे का काम करती हूँ। तो मुझे लगता है कि मैंने बहुत सारा काम अपना निपटा लिया है, क्योंकि फिर उसके बाद मेरे पास ज़्यादा कुछ काम रह नहीं जाता है। और क्योंकि बच्चे भी घर में नहीं होते, हस्बैंड इस समय सो रहे होते, तो काम भी एकदम मतलब बहुत जल्दी हो जाता है, पता ही नहीं चलता कब हो गया काम। तो बस देखिए यहाँ पर जो है मैंने पूरे घर में अच्छे से लगा ली है झाड़ू। अभी डस्टिंग नहीं करी है क्योंकि वो मैं करूँगी झाड़ू के बाद। तो पूरे घर में मतलब बाहर तक भी मैं झाड़ू लगा देती हूँ। हालाँकि अभी थोड़ी बहुत देर में ना क्लीनिंग करने वाले आते जो बाहर वो बाहर पूरा क्लीन करके चले जाते हैं। तो चलिए मेरा जो है झाड़ू वाला काम भी निपट गया है और अब जल्दी से जो है यहाँ ये डस्टिंग वगैरह भी कर लेते हैं। ज़्यादा डस्टिंग नहीं करनी है, थोड़ी बहुत करनी है तो हाथ के हाथ वो भी हो ही जाता है। तो आप लोग बोलते भी हैं ना कि दी पहले पोछा मत लगाया करो, पहले डस्टिंग किया करो। तो खैर डेली तो नहीं करती हूँ मैं, क्योंकि ऐसा होता है मेरा मतलब अपना मूड वाला हिसाब होता है कि कभी मैं पहले भी कर लेती हूँ, कभी बाद में भी, तो मूड के ऊपर डिपेंड करता है। अब जो है डाइनिंग वगैरह भी क्लीन कर लेते हैं तो मतलब जब तक ये सो के उठते हैं ना तब तक मेरा ये वाला सारा काम हो चुका होता है। किचन भी मेरी ऑलमोस्ट क्लीन हो चुकी होती है, क्योंकि घर का जो काम करने के बाद ना मैं एक बार किचन क्लीन भी कर देती हूँ। हालाँकि उसके बाद भी मुझे करनी होती है क्योंकि फिर से नाश्ता बनाओ, बट एक खुद को देखने में अच्छा लगता है ना कि चलो अभी मैंने सारी क्लीनिंग कर दी है। डस्टिंग वगैरह हो चुकी है, अब जल्दी से लगा देते हैं पोछा। अच्छा, मैजिक मॉप से तो पोछा बहुत जल्दी लग जाता है, इससे टाइम नहीं लगता है। और फ़िलहाल ये मॉप नए हैं तो पोछा भी मेरे मन के हिसाब से लगता है, क्योंकि फिर जैसी मॉप ख़राब होने लग जाता है ना मैं इसको फेंक ही देती हूँ। फिर मतलब एक दो बार मैं इसे वॉश करूँगी, उसके बाद फिर मैं इसको फेंक देती हूँ। तो बस पोछा ओछा लगाने के बाद फिर इसके बाद जो है हस्बैंड को ऑफिस भेजना है। अच्छा, यहाँ पर जो है हस्बैंड भी ऑफिस जा चुके हैं और मैं यहाँ पर कपड़े लगा दूँगी। तो कपड़े वपड़े लगाने के बाद मैं चली जाऊँगी शावर लेने के लिए। तो फिर ये है कि एक लॉट जो कपड़ों का है ना वो धुलता रहेगा। अच्छा, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि दी क्या ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में कपड़े साफ़ धुलते हैं? तो जी हाँ, कपड़े साफ़ धुलते हैं, लेकिन कई बार रह भी जाते हैं। देखिए, झूठ नहीं बोलूँगी आपसे, कई बार क्या होता है हाथ से थोड़े बहुत कपड़े धोने पड़ते हैं। वैसे तो नॉर्मली जो है धुल ही जाते हैं, वाइट कपड़ों में थोड़ा सा होता है। यहाँ पर जो है कपड़े भी धुल चुके हैं और बाहर काफ़ी ज़्यादा तेज़ गर्मी है। अच्छा, इससे पहले मॉर्निंग में ना मैंने अर्ली मॉर्निंग में कपड़े भी डाले थे बाहर एक बार के ना, तो वो भी सूख गए हैं। धूप ही इतनी ज़्यादा तेज़ है। अभी नहा के आई हूँ बट लग नहीं रहा था कि नहा के आई हूँ, क्योंकि अगेन फिर धूप वाला काम करो तो फिर वैसे ही हो जाता है सब कुछ। तो बस यहाँ पर जो है कपड़े भी डल गए हैं, अब किचन की ओर चलते हैं। तो मलाई वगैरह मैंने निकाल दी है बाहर, क्योंकि अभी मुझे मक्खन बनाना है, फिर बनाना है घी, क्योंकि घी वगैरह सब कुछ ख़त्म हो गया है। और बाकी का जो है अभी मैं थोड़ा बहुत क्लीनिंग करूँगी किचन की, जो कि मैं पहले कर चुकी थी, लेकिन फिर मैंने इनके लिए जो है नाश्ता बनाया था जब ये ऑफिस जा रहे थे ना, तो थोड़ा बहुत जो है हो ही गया था गंदा ना। तो बस यहाँ पर जो है जल्दी जल्दी से किचन क्लीन कर लेते हैं और साथ ही साथ अपना ये जो बास्केट है ना मेरी बर्तनों वाली, इसको भी मैं खाली कर दूँगी। बर्तन वगैरह जो है उनकी जगह पे अरेंज कर दूँगी।
यहाँ पर जो है बर्तन भी अरेंज हो गए हैं, क्योंकि अभी थोड़े से बर्तन जो है ना लास्ट वाले, क्योंकि मैंने भी नाश्ता किया था तो वो मुझे वॉश करने बस इसके बाद मैं हो जाऊंगी फ्री। फिर मेरे पास दो तीन घंटों के लिए कोई भी काम नहीं रहता है। फिर मैं आराम से अपना टीवी देखती हूँ और टीवी में मैं नॉर्मली जो है सॉन्ग्स ही सुनती हूँ। तो बस यहीं पर जो है मैं अपना वीडियो भी एंड करूँगी। तो ये था मेरा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक ले bye bye and take care.